इस वीडियो में जिस फॉल्ट के बारे में बात करने वाला हूं उसका सॉल्यूशन सिर्फ एक मिनट में ही हो सकता है, लेकिन वीडियो लंबी बनाने का मकसद ऐसे लोगों को गाइड करने से है जो इस फील्ड पे बिल्कुल नए हैं। सीखना चाहते हैं तो बने रहिए।
आज हम इस सेटअप बॉक्स की रिपेयरिंग करने वाले हैं। ये ऑन है और चालू कंडीशन में है, बट यहाँ पर एक जो प्रॉब्लम आ रही है इसमें सिग्नल से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि टीवी स्क्रीन पे आपको ले चलता हूँ। देखिए वीक सिग्नल और इस तरीके से आ जा रहा है और कुछ देर बाद अपने आप सही हो जाएगा। देखिए बट यहाँ पर यही प्रॉब्लम इसमें आ रहा है। मैं किसी भी चैनल पे देखूँ तो यही प्रॉब्लम इसमें बता रहा है। इसका सॉल्यूशन क्या होगा, हो सकता है आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आ रहा हो और आप एक बार इसको जो मैं मेथड बताता हूँ उसको घर पे भी ट्राई करके देखिएगा और आपका प्रॉब्लम का सॉल्यूशन घर पे ही हो जाएगा। अच्छा, ये प्रॉब्लम किस वजह से आता है आपको मैं डिटेल से बताऊंगा और पूरा आपको इसका जो सॉल्यूशन है परमानेंट बताऊंगा। ये नहीं कि आपको बता दिया और फिर से हो गया, ऐसा नहीं है। परमानेंट सॉल्यूशन, क्योंकि यहाँ पर आपको मैं हमेशा अच्छे से अच्छी जानकारी देता रहता हूँ। बस आपने इस वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए इसको ओपन करके आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर इस बॉक्स को ओपन कर लिया है। सबसे पहले यहाँ पर जो कार्ड में इसमें धूल वगैरह लगी हुई है ये सभी के सभी आपने साफ़ कर लेनी है, क्योंकि धूल वगैरह से आपका जो है कोई और प्रॉब्लम भी हो सकती है, ठीक है, इसलिए धूल साफ़ करना ज़रूरी है। चलिए ये तो क्लियर है ही, बाकी ये साफ़ कर लिया है। अभी हमने यहाँ पर वोल्टेज चेक करनी है, यानी कि यहाँ पर जो आपको 5 वोल्ट, 24 वोल्ट एंड 12 वोल्ट एंड 3.3 वोल्ट मिलती है, वो चेक करनी है क्या ये करेक्ट आ रही है या फिर नहीं। 5 वोल्ट को आपने छोड़ देना है क्योंकि इस कार्ड में सिर्फ आपको 3.3 वोल्ट, 12 वोल्ट और 24 वोल्ट की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अब चलिए सबसे पहले मैं इसे ऑन कर लेता हूँ और आपको वोल्टेज चेक करवा देता हूँ। तो चलिए यहाँ पर ऑन हो चुका है। सबसे पहले आपको मल्टीमीटर बिल्कुल पास में ला के दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखिए इस जगह पे, और इसको रखते हैं 200 वोल्ट की रेंज पे, यानी कि डीसी पे। ब्लैक प्रोब को हम करते हैं ग्राउंड पे, यानी कि ग्राउंड का यही एरिया है, इसी में कर लेते हैं। एंड यहाँ से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम 3.3 वोल्ट की लाइन को हम चेक कर लेंगे, यानी कि यहाँ पर देखिए 3.3 पर ही वोल्टेज कम आ रहा है। यही सबसे बड़ा रीज़न होता है आपके वीक सिग्नल और नो सिग्नल का। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। ट्वेल्व ट्वेल्व वोल्ट जहाँ पे लिखा उधर पे ये है, ये बिल्कुल ठीक है, ट्वेल्व की जगह फिफ्टीन भी बता रहा है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। एंड ट्वेंटी फोर की जगह पे कितना मिल रहा है, ठीक है, ट्वेंटी वन चलेगा। ये अट्ठारह उन्नीस तक चलता है, कोई बात नहीं। जो मेन रीजन आपका वीक सिग्नल और नो सिग्नल का होता है वो होता है आपका किसका, थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट की वजह से। अब बाकी फाइव वोल्ट भी कम ही होगा, देखिए फाइव वोल्ट कम नहीं है बट फाइव वोल्ट आ रहा है। यानी कि एक चीज़ आपको मैं क्लियर बताना चाहूँगा, जो आपका थ्री वोल्ट बनता है, यानी कि 3.3 वोल्ट बनता है, वो 5 वोल्ट की ही लाइन से बनता है। 5 वोल्ट की लाइन पे दो डायोड देके 3.3 वोल्ट बना दिया जाता है। आप समझ गए? जो 5 वोल्ट की जो लाइन होती है वहीं पे से आपको दो डायोड लगा के ड्रॉप करके 3.3 वाली लाइन पे दे दिया है। वो भी हम आपको मैं ट्रैक करके बता दूंगा, ठीक है। उससे पहले आपको इस डायोड पे चेक करना है, यहाँ पर कितनी वोल्टेज आ रही है। यहाँ पर 5, ये जो डायोड है आपकी 5 वोल्ट पे जा रही है, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, यहाँ पर वोल्टेज ठीक है। और यहाँ पर इस डायोड पे, यहाँ पर जिसका जो ये देखिए नेगेटिव पॉइंट उस तरफ को है, उधर पे चेक करेंगे वहाँ पर कितनी वोल्टेज आ रहा है। यहाँ पर ठीक है, देखिए 3.5 वोल्ट बढ़िया बना रहा है, इस डायोड पे बढ़िया बना रहा है। एंड यहाँ पर इस डायोड की इधर पे भी एक्यूरेट आना चाहिए, हाँ बिल्कुल एक्यूरेट आ रहा है। और यहाँ से इस डायोड के अब आप यहाँ पर देखिएगा, यहीं पर बिल्कुल यहीं पर वोल्टेज इस डायोड की वजह से ड्रॉप हो रही है। अभी आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा होगा, अभी आपको बिल्कुल ट्रैक करके बताऊंगा, एक एक पॉइंट ट्रैक करके बताऊंगा, ताकि आप लोगों को हमेशा के लिए इसका जो है सॉल्यूशन मिल जाए, ताकि आप लोग घर पे हमेशा रिपेयर करें। कोई यहाँ पर मैंने ये बता दिया कि ये डायोड है, ये नहीं है, आपको ट्रैक करके बताऊंगा कि कौन सी डायोड है, कैसे वर्क कर दी है। इंटरेस्टेड हो और कुछ सीखने के लिए आपको यहाँ पर मिल रहा हो तो वीडियो पर बने रहिए और लाइक ज़रूर ठोक दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर अब चेक करते हैं और 3.3 का जो पॉइंट है यहाँ पर अब कार्ड की तरफ को हम चेंज करते हैं, सॉरी चेक करते हैं, ठीक है। 2.4 यहाँ से ही 2.4 आ रहा है तो वहाँ पर भी इतना ही मिलेगा। कभी कभी क्या होता है ना, वायर यहाँ पर ये आपका अंदर ही अंदर ख़राब हो जाती है तो इसका रेजिस्टेंस घट जाता है, इसकी वजह से भी होता है। बट यहाँ पर जो प्रॉब्लम है आपका सप्लाई की वजह से ही है। और एक छोटी बात मैं कहना चाहूँगा, छोटी नहीं काफ़ी डिफरेंट बात है। देखिए हमारे चैनल पर बहुत सारे लोग अलग अलग वीडियो चाहते हैं, बट मेरे पास ज़्यादातर DD free dish का ही काम आता है, तो उसी से रिलेटेड मैं आपको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताते रहता हूँ। लेकिन आप लोगों ने नोट किया होगा, मैं एक ही टॉपिक पर वीडियो नहीं बनाता, यानी कि फ्री डिश में भी बहुत सारे टॉपिक्स आते हैं, कभी वीक सिग्नल, कभी नो सिग्नल, कभी फलाना फलाना फलाना, कभी डिस्प्ले का, कभी कार्ड का, हर आपको अलग अलग टॉपिक मिलेगा हर वीडियो में। ये नहीं कि DTH बॉक्स के अंदर ही एक ही फॉल्ट को मैं बार बार दर्शा रहा हूँ, ऐसा नहीं है। आप चेक कीजिए उसके बाद बताइए। बहुत सारे लोग बोलते हैं सर हम बोर हो गए फ्री डिश से। देखिए फ्री डिश में आप लोग बोर हो गए, बट मैकेनिक लोग हमेशा फॉल्ट सर्च करते हैं, यानी कि जो आप मैकेनिक नहीं भी हैं, एज ए आप कस्टमर भी देख रहे हैं तो भी आप सिर्फ आप फॉल्ट सर्च करेंगे वीक सिग्नल का प्रॉब्लम, तो वहाँ पर वो वीडियो देखने के लिए मिल जाएगा। इसलिए हर टॉपिक पर मैं DTH के अंदर जितने भी टॉपिक आते हैं उसी पर वीडियो बनाता हूँ, इसलिए आप सीखिए, आपके भी काम में आ सकती हैं ये सब चीज़ें। बातें कुछ ज़्यादा ही होगी, बट ये कहना ज़रूरी था, ये चीज़ मन में थी तो कह दिया मैंने, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर मैं सबसे पहले इसके सारे कनेक्टर्स को हटा देता हूँ और इसकी सप्लाई को बाहर निकाल लेता हूँ। सप्लाई निकालने के लिए आप किसी भी प्लायर की मदद से इसको आप प्रेस करके यहाँ पर लॉक टाइप में बने रहते हैं, ठीक है, इसको आप दबा कर निकाल सकते हैं। तो चलिए इनको निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर एक बचा हुआ है, इसको भी निकाल लेता हूँ।
चलिए इसको हमने डिस्कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पर अब यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से समझाऊँ तो तभी समझ में आ पाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आ, सबसे पहले आप 5 वोल्ट की लाइन को कैसे ट्रैक करेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले मैं आपको 5 वोल्ट का पॉइंट दिखाता हूँ। जहाँ पे 5 वोल्ट लिखा है बिल्कुल वो 5 वोल्ट का ही पॉइंट है यहाँ पर सप्लाई पे। आप उसकी लाइन को ट्रैक कीजिए, वो कहाँ कहाँ जा रही है, कहाँ से आ रही है, ये सब ट्रैक करना है। तो ये पॉइंट 5 वोल्ट का है, सॉरी यहाँ पर ये पॉइंट 5 वोल्ट का है और ये पॉइंट जा कहाँ रहा है और आ कहाँ से रहा है, ये सब ट्रैक करना है। तो ये पॉइंट जो है 5 वोल्ट का, एक चीज़ और आपको बता दूँ, यहाँ पर ऑलरेडी इसमें रिपेयरिंग हुई है, जैसे कि मैं खुद देख रहा हूँ तो यहाँ पर ऑलरेडी रिपेयरिंग हुई है। चलिए इसको छोड़ देते हैं हम, इसमें हो सकता है कोई और प्रॉब्लम में भी पहले रिपेयर हुआ हो, बट यहाँ पर हमने जो प्रॉब्लम हमारे सामने आया वही हम देखेंगे। ये 5 वोल्ट का पॉइंट है, इसको आप ट्रैक कीजिए। यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक एक डायोड लगी हुई है, देखिए, और यहाँ से यहाँ तक एक डायोड लगी हुई है और ये डायोड यहाँ से यहाँ तक लग के फिर आपका 3.3 के पॉइंट में जा रहा है, यानी कि 5 वोल्ट से ही दो डायोड दे के 3.3 बना दिया जाता है, यानी कि उसे ड्रॉप करवा के, ठीक है। अब यहाँ से तो हमने ट्रैक कर लिया है, 3.3 तक जा रहा है। अब यहाँ पर इन दोनों डायोडों में जो यहाँ पर वीक रहेगी उसकी वजह से यहाँ पर प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। सबसे पहले चेक करना है 5 वोल्ट की लाइन आ कहाँ से रही है। तो 5 वोल्ट की जो लाइन है ये ट्रैक करते रहेंगे करते रहेंगे। एक तो यहाँ पर क्या है, हाँ यहाँ पर एक कॉइल है और इसके जस्ट बगल में एक कैपेसिटर है। ये कैपेसिटर है, ये कॉइल है, ये कैपेसिटर है। कॉइल तो आपको पता है आपका सीरीज पे लगती है, ठीक है। कॉइल यहाँ पर सीरीज पे लगती है और यहाँ पर कैपेसिटर है, ये पैरेलल पे लगता है। तो कॉइल से होते हुए ये लाइन जा रही है और यहाँ से यहाँ तक एक डायोड लगी हुई है, सबसे बड़ी वाली डायोड। ट्रांसफार्मर से डायोड के थ्रू, इस डायोड के थ्रू आपको डीसी वोल्ट मिलता है इस पॉइंट पे। तो यहाँ से कॉइल के थ्रू फिल्टर होके जाता है 5.0, यानी कि फाइव पाँच वोल्ट के पॉइंट पे जाता है। यानी कि हमें पता चल गया कि सबसे बड़े डायोड से हमें पाँच वोल्ट मिलता है ट्रांसफार्मर से स्टेप डाउन होके। अब इसे तो हमने पता कर लिया। अब देखिए सबसे पहले यही हमने सोर्स देखना है। अगर पाँच वोल्ट आपका प्रॉपर नहीं आ रही है इस डायोड से होते हुए, यानी कि इस डायोड पे सबसे पहले आपने पाँच वोल्ट चेक करनी है। अगर पाँच वोल्ट ही इस ट्रांसफार्मर से नहीं बनेगी, इस डायोड से आउटपुट नहीं होगी, तो 3.3 बनेगी ही नहीं। तो टोटल मिला के सबसे पहले हमने क्या किया था, इस डायोड पर हमने वोल्टेज चेक करी थी। अब आपको याद नहीं है तो आप बैक करके देख लो, अभी फिर से मैं वैसे चेक करवा दूंगा। इस डायोड पर 4.9 वोल्ट के समथिंग आ रही थी, यानी कि यहाँ पर ड्रॉप नहीं हो रही थी। फिर इस पर ड्रॉप नहीं हो रही थी तो हमने किस में चेक किया था, इस डायोड पे चेक किया था, जो जिसका जो कैथोड है उस साइड को लगा हुआ है, यानी कि इस डायोड पे चेक किया था, जो कि आपका 5 वोल्ट से ही ड्रॉप करके आपका थ्री वोल्ट दिया जाता है। यानी कि इस डायोड पे इधर पे चेक करा था तो यहाँ पर भी ठीक था, तो ये भी ठीक था। तो जो अगला स्टेप आता है इस डायोड का, यानी कि यहाँ पर इस डायोड पे हमें कम मिला था, तो इसका मतलब इसी के वजह से ही हमें डिस्टर्ब हो रहा था। चलिए आपको लाइव चेक करवा के दिखा देता हूँ। सबसे पहले इसके नीचे मैं कुछ रख लेता हूँ वरना शॉर्ट सर्किट ना हो, क्योंकि ये जो है खुली लाइन है, इसमें कोई भी ऐसा खतरा नहीं होना चाहिए। और आपको एक चीज़ बता दूँ, कभी भी आप काम करते हैं तो भाई सीरीज़ में सब कुछ आप सीरीज़ में लगा के चेक करेंगे, ठीक है। चलिए अब बाकी तो मैंने आपको बता दिया, बाकी आप खुद ही ट्रैक करके देखिएगा। दोस्तों मैं एक चीज़ और क्लियर करना चाहूँगा, मैं यहाँ सॉल्यूशन तो देता हूँ लेकिन सिखाता भी हूँ। जो मेरा तरीका है थोड़ा सा डिफरेंट है ताकि सभी लोग सीख सकें, इसलिए आप बहुत ही ध्यानपूर्वक यहाँ देखिए और सीखिए। चलिए इसको मैं ग्राउंड कर लेता हूँ, इस प्रोब को हम ग्राउंड कर लेते हैं। अभी ये लोड पे नहीं है, ठीक है। चलिए इसको ग्राउंड कर लेते हैं। ग्राउंड बोले तो यहाँ से दूसरे नंबर का, यहाँ से दूसरे नंबर का पॉइंट ग्राउंड का होता है, यानी कि यही हमारा ग्राउंड का है। चलिए इसको हम किसी सेपरेट जगह पे लगाएंगे ताकि ये प्रोब कहीं दूसरी जगह टच ना करे। तो यहीं पर चलिए इसी में लगा लेते हैं, ये हमारा ग्राउंड का है, ठीक है। ट्रांसफार्मर में यहाँ पर लगा लेते हैं, सॉरी लगा लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इस प्रोब को हम सबसे पहले फाइव वोल्ट पे लगा लेंगे, यानी कि यहाँ पर देखिए फाइव पॉइंट वन बिल्कुल एक्यूरेट आ रहा है। शायद आपको दिख रहा नहीं दिख रहा है, बट आप देख लीजिएगा ये बिल्कुल एक्यूरेट आ रहा है। तो सबसे बड़े वाले डायोड पे यहाँ से यहाँ तक हमारे फाइव वोल्ट आती है, ठीक है। और यहाँ से हमारे जो फाइव वोल्ट है यहाँ पर आती है और यहाँ से इस कॉइल पे आती है, कॉइल से होते हुए हमारे इस पॉइंट पे भी गई और साथ ही यहाँ पर इस डायोड पे चली गई। और इस डायोड इस डायोड से यहाँ तक फिर हमारा कितना हुआ भाई सिक्स पॉइंट जीरो बता रहा है, यहाँ से यहाँ तक फिर सिक्स पॉइंट जीरो बता रहा है, तो फाइव पॉइंट से ड्रॉप हो गए सिक्स पॉइंट जीरो, ये कैसे? वैसे अभी लोड पे नहीं है, चलिए लोड पे लगा के भी चेक करेंगे। और ये जा रहा है यहाँ पर इस डायोड से यहाँ फिर कितना दिखा रहा है, तो यहाँ पर भी थोड़ा ड्रॉप हो चुकी है। तो भाई फाइव पॉइंट जीरो के पॉइंट में ठीक ठीक वोल्ट आ रही है, बट यहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री की जगह बिना लोड में आ रही है फाइव पॉइंट नाइन, यानी कि एक बार हमें इसको लोड दे के चेक करना होगा, यानी कि इसको कार्ड पे लगा के इसका वोल्टेज चेक करना होगा। चलिए ये भी कर लेते हैं। सबसे पहले इसको मैं लगा लेता हूँ कार्ड पे, उसके बाद ही चेक करूँगा, क्योंकि आ, सारे जो है वोल्टेज कार्ड पे लगाने पर ही पता चलते हैं, क्योंकि जब तक लोड में नहीं लगेगा तब तक वो दिखाएगा, क्योंकि कैपेसिटर भी वीक पड़ जाता है, कभी कभी किसी कंडीशन में कैपेसिटर वीक पड़ जाता है, तो लोड में लगाने पर वोल्टेज अपने आप ड्रॉप होने लगती है। चलिए तो इसे मैं लोड देके ही चेक करूँगा। चलिए अब इसके नीचे कुछ मैं ऐसी चीज़ लगा लेता हूँ जिससे हमारा आ, किसी भी मेटलिक बॉडी पे अटैच ना हो। चलिए इसको लोड दे दिया है, अब इसे मैं ऑन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर इसे मैं कर लेता हूँ ग्राउंड। ग्राउंड यानी कि इसकी बॉडी पे कहीं भी अटैच कर लूँगा, तो यहाँ पर ग्राउंड कर लिया है, यानी कि यहाँ पर, ठीक है, इधर पे ग्राउंड कर लिया। बहुत सारे लोगों को पता नहीं चलता, तो ये है ग्राउंड, यहीं पर कर लिया, ठीक है। जिन्हें नहीं पता उनके लिए बता रहा हूँ इतनी बेहतर तरीके से, यानी कि इतने डीप तरीके से, ठीक है। चलिए अब मल्टीमीटर पे आप रीड करिए, ठीक है। सबसे पहले इसको मैं लगाऊंगा फाइव पॉइंट जीरो के यहाँ पर, बिल्कुल ठीक है, एक्यूरेट आ रही है। एंड अब थ्री पॉइंट थ्री पे लगा लेते हैं, तो देखिए यहीं पर ड्रॉप हो रही है, ऐसा क्यों?
यहाँ पर, यहाँ तक देखिए यहाँ पर भी आ रही, इस डायोड के इस तरफ लगाऊंगा तो 3.5 इधर पे मिल रहा है। एंड यहाँ पर देखिए 3.5, यहाँ पर, यहाँ पर 5.0। तो जो डाउट मेरा आ रहा है, एक तो जो 5.0 से एक यहाँ से यहाँ तक जो डायोड, डायोड लगी हुई है ये तो ठीक, ठीक ड्रॉप कर रही है, बट यहाँ पर से यहाँ तक जो ड्रॉप हो रही है ये दिक्कत कर रहा है। तो उससे पहले मैं अपना डाउट क्लियर करने के लिए 5.0 पर एक यहाँ पर देखिए एक कैपेसिटर यहाँ पर लगा हुआ है, यानी कि ये वाला कैपेसिटर लगा हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले इसी कैपेसिटर को चेंज करके देख लेना होगा। वैसे कैपेसिटर, चलिए कैपेसिटर को चेंज कर लेते हैं, इस वाले कैपेसिटर को, ठीक है। अगर फिर भी हमारा सॉल्यूशन नहीं हुआ तो इस वाली डायोड या फिर इस वाली डायोड में एक डायोड हमें चेंज करनी होगी। तो इस फॉल्ट जो है इन्हीं तीनों कंपोनेंट से है, जो आपका एक डायोड यहाँ पर लगी हुई है, एक डायोड यहाँ पर लगी हुई है, जो फाइव, फाइव वोल्ट के वहाँ से ड्रॉप होकर 3.3 बना रहा है, ठीक है। दो डायोड, एक दो एंड तीसरा कैपेसिटर, इन्हीं में से हमने कोई एक कंपोनेंट में ही चेंजिंग करना है, क्योंकि यहीं से हमारा दिक्कत आ रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले हमने कैपेसिटर को ही चेंज करना है, क्योंकि जो मेन लोड उठाने का काम होता है वो कैपेसिटर का ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो 5 वोल्ट यानी कि 3.3 वोल्ट की लाइन पे सिर्फ एक, एक ही कैपेसिटर लगा हुआ है, वो है ये वाला जो है 6.3 वोल्ट एंड एक हज़ार माइक्रोफैरेड का, ठीक है। चलिए इसको मैं निकाल के इसकी जगह पे 6.3 वोल्ट का अगर नहीं मिलता है तो मैं यहाँ पर 10 वोल्ट के साथ 1000 माइक्रोफैरेड वाला लगा लूँगा। लेकिन यहाँ पर आप 6.3 वोल्ट से ऊपर का ही लगाएंगे, इससे कम का नहीं लगाना, वरना ब्लास्ट हो सकता है। मैं तो आपको जो कैपेसिटर है वो करूँगा 10 वोल्ट से ऊपर का ही रिकमेंड करूँगा कि वही वाला लगाइएगा, लेकिन माइक्रोफैरेड अगर आपके पास एक्यूरेट हज़ार नहीं है तो थोड़ा सा बढ़ा के भी आप लगा सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर जल्दी से ढूंढ के आपको लगा कर इसमें वोल्टेज चेक करवाता हूँ। वैसे दोस्तों मुझे 6.3 वोल्ट का ही मिल चुका है एक्यूरेट, देखिए ये देखिएगा 6.3 वोल्ट और माइक्रोफैरेड बिल्कुल सेम मिला हुआ है। तो चलिए इसी को मैं इसकी जगह पे इंस्टॉल कर लूँगा, यानी कि जो कैपेसिटर हमारा है ये वाला, चलिए मैं सॉरी ये वाला, ठीक है। जल्दी से मैं इसको चेंज करके आपको दिखाता हूँ। चलिए आपको लाइव चेंज करना बताया, और साथ में इसमें जो है पॉजिटिव और नेगेटिव में काफ़ी सारे लोग गड़बड़ा जाते हैं, जिन्हें अंदाज़ा नहीं चल रहा निकालने के बाद कि पॉजिटिव नेगेटिव कौन सा है। चलिए मैं बता देता हूँ। यहाँ पर एक चीज़ आपने हमेशा ध्यान देनी है, जो नेगेटिव पट्टी होती है इस बोर्ड पे, वहाँ पर इस तरीके का डिज़ाइन आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। ये, ये देखिए इस टाइप का डिज़ाइन, तो ये आपका नेगेटिव की पट्टी रहती है, ये वाला डिज़ाइन, और नेगेटिव कैपेसिटर में ये वाला होता है। तो डिज़ाइन की साइड को अपने ये वाला पट्टी रखना है। तो चलिए इतना बता दिया, जल्दी से इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूँ। तो फाइनली कैपेसिटर मैंने लगा दिया। चलिए इस बोर्ड को हम साफ़ कर लेते हैं और इसकी वोल्टेज अब हम चेक करते हैं। और याद रहे वोल्टेज हमेशा लोड पर ही आपने चेक करना है। चलिए जल्दी से मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर ये ऑन हो चुका है, चलिए देखते हैं इसके डिस्प्ले पे।
तो यहाँ पर ऑन हो चुका है। अब मल्टीमीटर को चलिए 200 की रेंज पे सेट कर लिया है। अब यहाँ पर इसको मैं कर लेता हूँ ग्राउंड, यानी कि ब्लैक प्रोब को मैं ग्राउंड कर लेता हूँ और यहाँ पर हम 3.3 के पॉइंट में चेक करेंगे। तो देखिए अब बिल्कुल ठीक है। देखिए यहाँ पर अब बिल्कुल एक्यूरेट वोल्टेज आ रही है। 3.1 भी चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो मेन प्रॉब्लम आ रही थी हमारी कैपेसिटर की वजह से ही आ रही थी, ठीक है। अब यहाँ पर इस डायोड के इस तरफ को ठीक है, यहाँ पर 3.9 है और यहाँ पर देखिए ठीक है, सॉरी ये है 3.9 एंड यहाँ पर आपको 5 वोल्ट मिलेगी। 5 वोल्ट के बाद एक डायोड से ड्रॉप हुई हमारी 3.9 बनी, उसके बाद इससे ड्रॉप हुई हमारी 3.1 बन गई। तो थोड़ा सा वोल्टेज अगर आप थोड़ा सा 3.3 आप एक्यूरेट चाहते हैं तो इस डायोड को भी आप चेंज कर लेना, इस वाली डायोड को भी आप चेंज कर लेना, या तो फिर एक काम कर सकते हैं आप यहाँ से 3.3 वाली वायर काट के आप इस डायोड के इस तरफ लगा सकते हैं जहाँ पर 3.9 आपको मिल रहा है, ये देखिएगा, ठीक है। या फिर आप यहाँ पे उस वायर को कट करके लगा लो, या फिर आप यहाँ पर इस वाली डायोड को चेंज कर लो। फाइनली यहाँ पर वोल्टेज हमारी बिल्कुल एक्यूरेट आ चुकी है। चलिए मैं पूरा यहाँ पर इसको जोड़ के टीवी पे स्क्रीन पे ले चलता हूँ। तो यहाँ पर इसे मैंने जोड़ लिया है, चलिए आपको मैं टीवी स्क्रीन पे ले चलता हूँ, ठीक है। ये देखिएगा यहाँ पर सिग्नल भी ठीक आ रहा है और बिल्कुल अब इसमें कटा वटा कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं आ रहा, वीक सिग्नल नहीं आ रहा। ये पर्दा मैंने इसलिए लगाया क्योंकि यहाँ पर कॉपीराइट का इशू ना आए, इसलिए यहाँ पर ये मैंने करा है। चलिए आपको एक सेकंड के लिए दिखा देता हूँ यहाँ पर, एक मिनट, देखिए बिल्कुल परफेक्ट है, ठीक है। यहाँ पर आपको बॉक्स भी दिखा देता हूँ, बिल्कुल हमारा चल रहा है। देखिए अभी यहाँ पर सिग्नल आप देख सकते हैं पी थर्टी फोर थर्टी फाइव, ठीक है। बाकी सिग्नल का जो है आपके एंटीना की डायरेक्शन पे भी डिपेंड करता है। बाकी जो इसमें प्रॉब्लम था आपके सामने इसका सॉल्यूशन हो चुका है। आई होप कि आपने कंप्लीट अब समझ लिया होगा कि किन किन सेक्शन से ये प्रॉब्लम आती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर कर लेना।